जो पेंशनर नारा लगा रहे थे कि ये अंदर की बात है, हम मोदी जी के साथ हैं, तो मोदी जी ने तो झटका दे दिया पेंशनर को। तो क्या 2024 के चुनाव में इस देश के EPS 95 के तमाम पेंशनर मोदी जी को भी झटका देंगे? दोस्तों नमस्कार। EPS 95 के पेंशनर यानी कि करीब करीब 78 लाख इस देश के बुजुर्गों के साथ एक बहुत बड़ा छल हो गया। जो EPS 95 के पेंशनर लगातार कई सालों से संघर्ष कर रहे थे और मोदी जी से बहुत बड़ी एक उम्मीद लगा के बैठे थे कि उनके पेंशनर में बढ़ोतरी कर दिया जाएगा चुनाव से पहले, 2024 के चुनाव से पहले। क्या उन 78 लाख बुजुर्गों के उम्मीदों पे पानी फेर दिया गया? लगातार EPS 95 के पेंशनर, चाहे वो दिसंबर 2023 का महीना हो कड़ाके की ठंड का, या जनवरी 2024 और फरवरी 2024 तक लगातार वो जंतर मंतर से रामलीला मैदान तक प्रोटेस्ट करते रहे। उनके प्रोटेस्ट में कई एमपीज आए जो बीजेपी के भी एमपीज थे, अपोजिट पार्टीज के भी एमपीज थे, और सबने आके उनको कहा कि चुनाव से पहले ही आपका काम होगा। उनकी जो डिमांड थी कि उनकी जो मिनिमम पेंशन है एक हजार रुपए की, उसको बढ़ा, बढ़ा करके पिछहत्तर सौ रुपए और मेडिकल की सुविधा इंक्लूड किया जाए। ऐसे ऐसे EPF ninety, EPS 95 के पेंशनर थे जिन्होंने तीस-तीस साल, चालीस-चालीस साल अच्छे-अच्छे कंपनियों में नौकरी करी थी और अपने पेंशन के लिए योगदान दिया था। बहुत बड़ी एक खबर आई है कि EPS 95 के जो पेंशनर हैं उनका जो पेंशन के रिवीजन का जो प्रपोजल था वो प्रपोजल स्वीकार नहीं किया है सरकार ने, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने उसको रिजेक्ट कर दिया है। और ये बात आज की नहीं है, ये बात, अ, फरवरी के 10 फरवरी को ही रिजेक्शन का ऑर्डर उन्होंने, अ, दे दिया था। किसको? सीबीटी के मीटिंग में कन्वे कर दिया गया था कि EPS 95 के जो पेंशन है उनका पेंशन बढ़ाने का जो प्रपोजल है पिछहत्तर सौ रुपए तो छोड़िए साहब, एक हजार को दो हजार करने का जो प्रपोजल है वो एक हजार को दो हजार करने के प्रपोजल को भी फाइनेंस मिनिस्ट्री ने रिजेक्ट कर दिया। लगातार EPS 95 के पेंशनर इस उम्मीद में रहे कि उनको जो आश्वासन दिया जा रहा था उनके प्रोटेस्ट के दरमियान अलग-अलग नेताओं और मंत्रियों के द्वारा, खास करके जो सरकार में है उनके मंत्रियों के द्वारा, एमपीज के द्वारा, तो उनको उम्मीद थी कि उनका जो प्रपोजल है वो स्वीकार हो जाएगा और शायद चुनाव से पहले उनकी पेंशन में बढ़ोतरी हो जाएगी। लेकिन घोर निराशा के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि उनका जो डिमांड था पेंशन बढ़ोतरी का पिछहत्तर सौ रुपए तो छोड़िए साहब, एक हजार रुपए यानी कि एक हजार को दो हजार करने का जो प्रपोजल दिया गया था उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया है। सबसे पहले मैं आपको शब्दशः पढ़ के सुनाता हूं कि आखिर हुआ क्या और ये जो मैं आपको बता रहा हूं इसकी बेसिस क्या है। 12 फरवरी 2024 की लाइव मिंट की रिपोर्ट है जिसमें यह बताया गया है कि 1000 को जो 2000 करने का प्रपोजल था EPS 95 के मिनिमम पेंशन को, उसको उस, उस, उस प्रपोजल को भी रिजेक्ट किया गया है। सबसे पहले मैं आपको वो पढ़ रहा हूं जो इंग्लिश में लिखा हुआ है, फिर उसका मैं आपको हिंदी भी बताता हूं। The Union Finance Ministry has turned down a request from the Labour Ministry to increase the monthly minimum pension in the Employees Pension Scheme, means EPS. यानी कि यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने उनके प्रपोजल को टर्न डाउन कर दिया है, मतलब नकार दिया है, जिसमें ईपीएस पेंशनर का जो पेंशन था उसको 1000 से 2000 करने का रिक्वेस्ट था। Business Standard reported, Business Standard ने भी रिपोर्ट किया है, the decision was communicated to the Central Board of Trustee, यानी कि सीबीटी, यानी कि ये जो फैसला है सीबीटी को during a meeting on Saturday, CBT की सैटरडे, सैटरडे यानी कि 10 फरवरी 2024 के सीबीटी के मीटिंग में ये मैसेज कन्वे कर दिया गया था। किसने किया था? यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ये मैसेज बता दिया था कि हम आपका जो प्रपोजल है उसको नकारते हैं, ऐसा संभव नहीं है। यानी कि 1000 को 2000 करने की जो बात थी उस प्रपोजल को भी नकार दिया गया है। और ये कब नकारा गया है? 10 फरवरी 2024 को की सीबीटी की मीटिंग में, सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी की मीटिंग में। आगे लिखते हैं, according to the source quoted by the Business Daily, Business Daily के एक सूत्र के अनुसार, a proposal to raise the minimum pension under EPS from एक हजार to two thousand per month was sent to the Ministry of Finance based on the recommendation from a government appointed monitoring committee. कह रहे हैं बिजनेस स्टैंडर्ड के हिसाब से जो मिनिमम पेंशन रेज करने की बात थी ईपीएस के तहत 1000 से 2000 करने की बात थी, और जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को भेजा गया, को भेजा गया था रिकमेंडेशन के बाद, गवर्नमेंट अपॉइंटेड मॉनिटरिंग कमेटी ने जो रिकमेंडेशन करके फाइनेंस मिनिस्ट्री को भेजा था, उस प्रपोजल को नकार दिया गया है। आगे लिखा है, how, however the Ministry of Finance decline to approve the proposal, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इस प्रपोजल को डिक्लाइन कर दिया है, यानी कि अप्रूव नहीं किया है।
तो आप समझ सकते हैं कि लगातार EPS 95 के पेंशनर जिस उम्मीद पे बैठे रहे, वो प्रपोजल तो 10 फरवरी 2024 को ही सीबीटी के मीटिंग में फाइनेंस, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने बता दिया था कि हम इसको नहीं मान सकते, यानी कि उस प्रपोजल को नकार दिया था। तो जो पेंशनर बहुत ही उम्मीद के साथ मोदी जी के हम साथ हैं, ये अंदर की बात है, ये अंदर की बात है, हम मोदी जी के साथ है नारा लगा रहे थे, उन पेंशनर के ऊपर क्या गुजरी होगी? क्या उनके साथ एक बहुत बड़ा धोखा हुआ? जिस उम्मीद के सहारे इस देश के अलग-अलग तबके से आए बुजुर्ग, अलग-अलग राज्यों से आए बुजुर्ग लगातार प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनके उम्मीदों पे पानी फिर गया। ईपीएफओ के एनुअल रिपोर्ट 2023 के मुताबिक ही जो उस रिपोर्ट में कहा गया कि there are total of 7.5 mil-, 7.55 million pensioner हैं जो ईपीएस के तहत है। 7.55 मिलियन का मतलब है कि करीब करीब पिछहत्तर लाख पचास हजार पेंशनर हैं जो EPS 95 के तहत आते हैं। और आपको सुन के ताज्जुब होगा कि उसी रिपोर्ट के मुताबिक करीब छत्तीस लाख चालीस हजार जो पेंशनर हैं उनको अप टू 1000, किसी को 700, 800, 900, यानी कि 1000 तक जिनको पेंशन मिलता है उनकी संख्या है छत्तीस लाख चालीस हजार। और ग्यारह लाख सत्तर हजार जो पेंशन है उनकी पेंशन है 1000 से 1500 रुपए के बीच। और आठ लाख अड़सठ हजार जो पेंशन है उनको मिलता है 1500 से 2000 रुपए के बीच महीने का। और मात्र पिछहत्तर लाख पचास हजार में से मात्र छब्बीस हजार सात सौ उनहत्तर पेंशनर ऐसे हैं जिनको पेंशन मिलता है 5000 या उससे ज्यादा। मौजूदा महंगाई, तीस तीस चालीस चालीस साल की नौकरी और उसके बाद कंट्रीब्यूट करने के बाद हाथ में पेंशन किसी के 700, 800, 900 और 36 लाख लोगों से ज्यादा लोगों को पेंशनर को महज करीब करीब 1000 रुपए के आसपास पेंशन मिलता है। और 12 लाख लोग ऐसे हैं जिनको 1000 से 1500 रुपए पेंशन मिलते हैं। इन्होंने अपने पेंशन कटवाए थे और उन्होंने, उनको उम्मीद थी कि जब वो रिटायर होंगे मल्टीनेशनल जैसे कंपनी से, बड़े-बड़े कंपनियों से, तो उनकी जिंदगी सुखमय बीतेगी, जिसका सपना दिखा करके EPS 95 के तहत उनसे पेंशन का कंट्रीब्यूशन लिया गया था। लेकिन सब में सबसे बड़ी बात यह है कि किस तरह से EPS 95 के पेंशनर को अंधेरे में रखा गया। बुल्डाना के अंदर में साढ़े पांच साल से लगातार वो क्रमिक अनशन वहां पे कर रहे हैं और दिल्ली के अंदर भी आकर के कई बार उन्होंने प्रोटेस्ट किया, जो हमने आप लोगों को दिखाया भी। और उस, उन पेंशनर को बहुत बड़ी एक उम्मीद थी कि मौजूदा सरकार चुनाव से पहले 2024 के चुनाव से पहले उनकी पेंशन में बढ़ोतरी कर देगी। उम्मीद तो पिछहत्तर सौ रुपए की थी, लेकिन साहब एक हजार रुपए की जो प्रपोजल थी पार्लियामेंट स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा, उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया। और यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि एक हजार रुपए तक हम बढ़ाने के हालत में नहीं है, यानी कि जो प्रपोजल था उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया। मार्च 2022 के अंदर में पार्लियामेंट स्टैंडिंग कमेटी जो लेबर के ऊपर थी, उन्होंने डायरेक्ट किया था लेबर मिनिस्ट्री को कि आप फाइनेंस मिनिस्ट्री से कोलैबोरेट करके और ये सुनिश्चित कीजिए कि सफिशिएंट बजट सपोर्ट, बजट का सपोर्ट दिया जाए। और हाईलाइट करके उन्होंने बताया था कि 1000 पेंशन बहुत कम है, जो बहुत ही इनसफिशिएंट है, उसको करंटली जो 1000 रुपए है उसको 2000 रुपए किया जाए। मार्च 2022 की ये प्रपोजल थी और उस पर लड़ते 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 ईपीएस पेंशनर जिस उम्मीद के साथ लड़ रहे थे, लेकिन आखिर में जब ये रिपोर्ट आई है तो बहुत ही निराशा के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि EPS 95 के जो मौजूदा पेंशनर है, करीब करीब पिछहत्तर लाख पचास हजार ईपीएफओ के डेटा के मुताबिक ही उनके उम्मीदों पे पानी फिर गया है। और जो उम्मीद वो मोदी सरकार से लगाए बैठे थे, उन उम्मीदों को बहुत बड़ा एक झटका लगा है। और काफी जोश और खरोश के साथ वो लगे हुए थे कि आ, ये अंदर की बात है, हम मोदी जी के साथ हैं, लेकिन मोदी जी पेंशनर के साथ नहीं हुए और पेंशनर को अपने हालात पे ही छोड़ दिया। तो इस देश के साढ़े पिछहत्तर लाख बुजुर्गों की जीवन जो अंधकार में हो चली है, वो कंटिन्यू अंधकार में ही अंधकार में ही रह गई। और खास करके जो कंट्रीब्यूटर है, जो करोड़ों लोग ईपीएस के तहत कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, उनके लिए भी ये सबक है कि रिटायरमेंट के बाद आपका क्या होगा। तो जिस तरह से इस देश में जनता की आवाज को कुचली जा रही है और अलग-अलग तरीके से जनता को मैनिपुलेट किया जा रहा है, उसी मैनिपुलेशन का शिकार EPS 95 का ये आंदोलन हो गया, ये मेरा सवाल है। और जिस तरह से विश्वास जता रहे थे अलग-अलग तरह के मंत्री उनके सभा में, उनके धरना में, उनके प्रोटेस्ट में आ रहे थे, एक आश्वासन दे रहे थे, क्या वो सारे आश्वासन झूठे थे? ये एक सवाल है। क्या EPS 95 को जो लीड कर रहे थे लीडर्स, उनको बरगलाया गया, उनको अंधेरा में रखा गया, अंधेरे में रख के उनको मीटिंग के लिए बार-बार बुलाई गई, जबकि ये प्रपोजल 1000 से 2000 करने का ही रिजेक्ट हो चुका था, तो 7500 की तो बात ही मत कीजिए आप। तो क्या EPS 95 के जो लीडर्स हैं, जो लीड कर रहे थे इस प्रोटेस्ट को, और खास करके अलग-अलग राज्यों से जो बुजुर्ग आकर ठंड में बैठ रहे थे, क्या एक बहुत बड़ा झटका उनको दिया गया है? और क्या इन सब के बीच जो रिजेक्शन के बाद भी अलग-अलग लोग बुला के उनसे मीटिंग कर रहे थे, उस मीटिंग का मकसद क्या था? जब 10 फरवरी को ही EPS 95 के पेंशन का जो प्रपोजल था वो रिजेक्ट हो गया, तो फिर उसके बाद अगर ईपीएस के लीडर को कोई बुला के मीटिंग कर रहा था तो उसके पीछे मकसद क्या था?
ये एक सवाल है। तो अब सवाल यह है कि जो पेंशनर नारा लगा रहे थे कि ये अंदर की बात है, हम मोदी जी के साथ हैं, तो मोदी जी ने तो झटका दे दिया पेंशनर को, तो क्या 2024 के चुनाव में इस देश के EPS 95 के तमाम पेंशनर मोदी जी को भी झटका देंगे? और जिस तरह से मैनिपुलेट किया गया पूरे आंदोलन को अलग-अलग तरीके से, बिल्कुल एक तरह से दम से लड़ते रहे बुजुर्ग, उनके लीडर लड़ते रहे, उनके लीडर खड़े रहे, उनके लीडर को बुला करके मीटिंग में बरगलाया गया, जबकि ये प्रपोजल ऑलरेडी रिजेक्ट हो चुका था। तो क्या आने वाले वक्त में पेंशनर भी जिस तरह से उनको, उनके साथ धोखा हुआ, क्या आने वाले वक्त में मौजूदा सरकार को वोट के टाइम में अपने वोट से चोट करके उन्हें भी सबक सिखाएगी? बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि EPS 95 पेंशनरों के लिए बहुत बड़ा झटका है और जिस विश्वास और उम्मीद के साथ वो अपनी लड़ाई को लड़ रहे थे और आज से नहीं सालों साल से लड़ रहे थे, और जिस जिन बुढ़ापे की हड्डियों को ठंड में गला करके और अपनी जवानी में कमाए हुए पैसे को वो चाहते थे कि जो पैसा उन्होंने सरकार के पास रखा है उसके एवज में उनको एक उचित पेंशन दिया जाए, उसके लिए ये बहुत बड़ा झटका है। नमस्कार।